दोसो गर आप भी विराट और रोहित को बहतरीन खिलाडी मानते हर बुम्रा को भी तो विडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं बूलियेगा दोसो बुम्रा की खतरनाक गेंद पर विराट कोली ने ऐसा कैच पकड़ाना के देखकर आस्ट्रेलिया की टीम की हवाईया उड़ गई और हजारों की संख्या में बैठा क्राउड कोली कोली के नाम से नारे लगाने लगा कोली का ये अदबुद कैच जिसके आगे हमें मिला उस्ट्रेलिया का एक बहुत बड़ा विगेट इस कैच का पूरा विडियो आपको दिखाएंगे दोस्तों लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है भाई आज भारत उस्ट्रेलिया में से मैच कौन जीतेगा नीचे कमेंट करके बताना बिलकुल नहीं भूलिएगा दोस्तों असल जंग वर्ल्ड कप की आज से शिरू हुई है आपको बता दे कि अब तक बागी आठ टीमों ने अपने अपने हिस्से की लड़ाईयां लड़ ली थी लेकिन सबका ध्यान भारतिय टीम पर था वर्ल्ड कप हमारे घर में जो हो रहा है और दोस्तों हमारा पहला मुकाबला उस्ट्रीम के साथ है जिसने सबसे जादा बार वर्ल्ड कप जीता है वन डे फॉर्मैट में और श्ट्रेलिया की टीम के साथ दोस्तों मेच दमरम स्ट्रीम में जैसे ही भारति टीम मैदान में कदम रखती है तो स्ट्रीम का माहौल बदल जाता है पारतिक रिगर टीम के वैंज भावुक भी होते हैं और बहुत ज़्यादा एकसैड़िड भी कैट दोस्तों टॉस में तो रोहित की किस्मत साथ देती रही वो टॉस हार जाते हैं और उस्ट्रेलिया टीम बल्लेबाज ही चुन लेती है और दोस्तों उस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से सलामी जोडी को समालते हैं डेमिड वार्नर वा मिशिल माश लेकिन लगता है कि वो बुम्रा नाम की पढ़ाई ढंग से नहीं करके आए जस्पृत बुम्रा दोस्तों आते ही जस्पृत बुम्रा ने ऐसा जटका दियान आज उस्ट्रेलिया की टीम को जिसके लिए वो प्रिपेर नहीं थे बिल्कुल भी ये वाक्य पारी के तीसरे ओवर का है अब तक पांच रन ही स्कोर बोड पर लगे थे और नई गेंड से कप्तान साथ सबसे ज़्यादा भरोसा आजकल बुम्रा और सिराज पर ही तो करते हैं लेकिन दोस्तों बुम्रा ने अपना काम तीसरे ओवर की दूसरी गेंड पर कर ही दिया देगे एमेच दमरम स्टेडियम में भले हाई स्कोरिंग मैचेस कम होते हो लेकिन यहां की जो पिछ है ना यहां पर बाउंस और स्पिनर को टर्न बहुत ज़ादा मिलता है और दोस्तों एक्स्ट्रा बाउंस का इस्तिमाल करते हुए आउटसेड ओफ की तरफ इस गेंड को डालते हुए बुम्रा ने जानकर मिशल मार्च के बल्ले कायज लगवाना चाहा और वो इसमें कामया भी हो गए केंडिन के बल्ले कायज लेकर स्लिप में खड़े विराट कोली की तरफ गई लेकिन कैच इतना भी आसा नहीं था दोस्तों विराट कोली ने एक खातक एक्रोबैटिक डाइव लगा कर इस कैच को पकड़ा और मिशल मार्च का विकेट ना शून ने रन पर भारत को मिल गया था और दोस्तों ये कैच इतना साधा श्यांदर था कि अमपायर ने एक श्यांदर नहीं लगाया अपनी उंगली खड़ी करने में और खिलाडी को आउट देने में वो जानते थे वगए विराट कोली की एक्रेसी गलत तो नहीं हो सकती खेर दोस्तों विराट के इस कैच ने बुमरा की इस रफतार ने भारत को पहला विगट दिलाया और इस मैच में जीत की नीव रख दी है और रेड़ी वैसे आपको बता दें जब पहला विगट पावर प्ले में गिरता है ना तो बड़े से बड़ी टीम भी हिल जाती है और शेलिया के चीज़ है लेकिन फिर भी दोस्तों बुमरा की रफतार और कोली के इस अदबुद कैच को आफ दसमें से कितने नमबर देंगे जिसे की गैर मौजूदगी में क्या धवन की कराई है रोहित नवापसी आखिर गिल के अलावा और किसे दिखाया मास्टर माइंड रोहित ने टीम से बाहर का रास्ता ऐसे कौन से सुपस्टार खिलारी को किया शामिल जिसका नाम सुनकर ये ऑस्ट्रेलिया गेंदास काप उठें दोस्तों विश्व कप का धमाकेदार आगाज हो चुका है जिसमें अब तक ऐसा माहा मुकाबला देखे गए हैं जिसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी ऐसे में अब मेजवान भारत से उम्मीद कई गुना बढ़ चुकी है क्योंकि यदि अपनी सरजमी पर हिंदुस्तान नहीं जीत पाया तो फिर लानत है हम पर इसी कारण टीम इंडिया पूरे तरीके से कमर कस चुकी है दुनिया भर की सभी नौट टीमों को कुछ चलते हुए फाइनल की ट्रॉफी पर कबसा जमाने के लिए लेकिन इस रोमान्चक सफर की शुरुआत पांच बार की विश्व चिदंबरम स्टेडिया में खेला जाने वाला है और यह पिछ तो इस पिन की कितनी मुफीद है इससे तो पूरी दुनिया वाकिफ है उस हिसाब से देखा जाए तो टीम इंडिया का पलड़ा पूरी तरीके से भारी नजर आ रहा है लेकिन इतिहास तो कुछ और ही गवाही देता है जिहां इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच जब पिछली बार ये मैच हुआ था तो आस्ट्रेलिया ने हमें बुरी तरीके से पटक नहीं दी थी यानि कि अब ना सिर्फ हमेशा पिछली हार का बदला लेना है बलकि विश्व कप में अपने फैंस को एक आस्ट्रेलिया के खिलाफ प्लेंग 11 में मौका नहीं मिल सकता है इस कारण ही अब प्लेंग 11 में कई बड़े बदलाव करने की जरूरत पड़ गई है जो कोई भी नहीं चाहता था लेकिन अब दिल पर पत्थर रकर टीम इंडिया के कप्तान रोहित ने टीम इंडिया की प् पैंस का दिल थोड़ा है जी हाँ दोस्तों जहां एक तरफ इस साल वंडे में सबसे अधिक रन बनाने वाले शुभुमन गिल को प्लेंग 11 से बाहर होना पड़ा तो अब उनकी जगार रोहित ने पॉकेट डैनमो इशान किशन पर भरोसा जटाया है जो उनके साथ भारतिय टीम को एक धाकड शुरुआत दिलाते हुए हमें नजर आने वाले हैं यानि की लंबे समय बाद क्लासिकल लेफ्ट और राइट हैंड की ओपनिंग जोड़ी बाहरतिय टीम में भी वापिस आ चुकी है हाला कि किशन गिल की बराबरी कर बाते हैं या नहीं यह देखना दिल पिरार है नमबर चार के पैदान पर हमें कमाल लाजवाब राहुल नजर आने वाले हैं जो बतोर विकेट कीपर भी मैदान में उतरेंगे तो वहीं पांचवी पोजीशन पर अपने सबसे भरोसे मंद खिलाडी सूर्या पर एक बार फिर कप्तान रोहित शर्मा ने भरोसा जताया है यानि कि श्रेस अईयर को प्लेंग 11 से पत्ता कट चुका है जो उनके फैंस के लिए बेहत बहुत बड़ा जटका है नमबर 6 के पायदान पर आल राउंडर डिपार्टमेंट को लीड करते हुए हमें कुनफु पांटिया नजर आने वाले हैं जिनका साथ निभान का सबसे बड़ी सिम्मेदारी रोहित ने दिये तो वहीं चेननी के पिच पर कंगारूं को बकिया उधेरने की जिम्मेदारी कुल दीप यादव की फेरकी पर सौपी गई है जो रोहित के ट्रॉम कार्ट साबित होने वाले हैं तो वहीं अंत में दो सबसे खदरनाक तेज ग गेंदबास और वन्डे का सबसे खदरनाक तेज गेंदबास कंगारूं पर कहर बनकर तूट पढ़ने के लिए बेकरार है जहां ये प्लेंग 11 तो बिल्कुल परफेक्ट नजर आ रही है बल्लेबाजी से लेकर गेंदबाजी के भी डेड़ सारे विकल्प मौजूद है जो को खदेडने के लिए कदम रख चुके हैं सिक्का भी उनके पक्ष में रहा और टॉस जीत कर रोहित शर्मा के साथ भारती बल्लेबाजों ने ऑस्ट्रेलिया का दिन में तारे दिखा दिये तो आकर खतरनाक बल्लेबाजी के दम पर कितना हो गया भारत का स्कोर किस पाज अपनी कीमती राये नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तों क्रिकेट के महा कुम्ब वंडे विश्वकप का शंकना धमा के दार हुआ है ऐसे में महा मुकाबले खेले जाने जिसकी तो किसी ने कलपना भी नहीं की थी तो वहां दूसरी तरफ में ज बारों पर चलना होगा और सबसे बड़ी चुनाती तो ये है कि ये पहला मैच चेने के एमेच इदंबरम स्टेडियम में खेला जा रहा है जहां पिछली बार जब दौनों टीमें एक दूसरे के आमने सामने आई थी तो आस्ट्रेलिया ने हमें बुरी तरीके से हराय था उ आज भी हमारे जहन में बसी हुई है लेकिन लाइव मकाबले में जाने से पहले आपको बता दें कि इस बार सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि पूरी दुनिया में विश्वगब का परसारन स्टार स्पोर्ट्स के प्लैटफॉर्म पर मुफ्त में किया जा रहा है जहां चेनी में कदम रखते ही रोईत शर्मा ने टॉस तो जीत लिया है लेकिन जो दोनों ही टीम का इतिहास है वो करोडों भारतियों के पसीने जरूर शुड़ा रहा है जी हाँ यदि विश्वकप की बात करें तो दोनों टीम में वंडे विश्वकप में अभी तक 12 बार भीड चुकी है जहां ऑस्ट्रेलिया ने आठ भी बाजी मारी है जबकि चार मुकाबलों में टीम इंडिया विजए रही है तो केवाल इतना ही नहीं भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अभी तक 144 वंडे इंटरनेशनल मैच खेले गए हैं भारत ने 56 मुकाबले जीते हैं जबकि और ऑ्सट्रेलिया ने 86 मैचों में भारत को माद दी है दस मैचों का परिम नहीं निकल सका है तो केवाल इतना ही नहीं हिंदुस्तान मेही भारत्य टीम ऑस्ट्रेलिया से 70 वंडे मैच खेल चुकी है जनमेसे भारत ने 32 वहींं ऑस्ट्रेलिया ने 33 मैच जीते हैं यानि कि देखा जाए तो अस्ट्रेलिया का पलडा पूरी तरीके से भारी नज़र आ रहा है लेकिन टीम इंडिया का कॉन्फिडेंस इस बार अलगी इस तर पर चल रहा है। हमने हाल ही में एशिया कप जीता है तो वहीं टॉस जीत कर मैदान में उतरते ही रोहित शर्मा और शुबमन गिल ने हमें तूफानी शुरुवात भी दिला दिये और इस मैच में टीम इंडिया हावी क्यों है हम आपको बता दें तो चेपॉक की पिच आम तोर पर इस्पिनरो और ग्लेन मैक्सवेल हैं दोनों टीम के पास एक से बड़करे गेंड़ बाबले बाज हैं जो की मिंटो में गेम का पासा बलट सकते हैं